नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं civil engineering support. दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। वैसे तो मैं हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड रोज़ाना कम से कम एक वीडियो आपके लिए डालता हूं, ताकि वीडियो को देख करके घर बनाने से संबंधित जितने भी टेक्निकल टर्म हैं, चूँकि मैं एक इंजीनियर हूं, आपको हर एक टेक्निकल टर्म मुफ्त में आपको घर बैठे जो है वो आपको सिखा देता हूं, ताकि जब आपका घर बने, मायने नहीं रखता है कि आपने किस ठेकेदार को ठेका दिया है या फिर किस मिस्त्री से आप काम करवा रहे हैं। अगर आपको सही जानकारी रहेगी तो आप जो है वो काम बहुत ही अच्छे तरीके से करवा सकते हैं। दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि घर बनाने में बहुत सारे अलग-अलग लेवल को हमें क्रॉस करना पड़ता है। मतलब कि घर जैसे जैसे ऊपर उठता है वो अलग-अलग लेवल को क्रॉस करता है और कुछ चेकलिस्ट होते हैं जिसको हर हाउस ऑनर्स यानी कि घर के मालिक को, चाहे आपने घर ठेका में ही क्यों ना दिया हो, उसे चेक करते रहना। मैं आपको पूरे घर का जानकारी देता हूं इस छोटे से वीडियो में। दोस्तों, ये होता है हमारा plinth beam. दोस्तों, plinth beam का क्या काम है? दोस्तों, जितने भी कॉलम से आने वाले लोड रहते हैं, यही वो plinth beam है जो कि जो है वो एक कॉलम को दूसरे कॉलम से जोड़ता है। इसकी नीचे जो है वो ईंट का जो काम हो रहा है वो ऑप्शनल रहता है। आप चाहे तो ईंट करवा सकते हैं, अगर पैसे की कमी है, पैसा बचाना चाहते हैं आप, या दो मंजिला घर बनने वाला है तो आप इसके नीचे ईंट नहीं भी दिलवाइएगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दोस्तों, ये होता है हमारा dpc, मतलब कि डैम प्रूफ कोर्स। दोस्तों, इसे करवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी रहता है और यही डिसाइड करता है कि आपके घर का फ्लोर यानी कि फर्श कितना ऊंचा रहेगा। जितना ऊंचा आपका dpc रहेगा उसी लेवल से आपका फर्श जो है वो घर के अंदर बिछना चालू होगा। दोस्तों, इसके बाद एक मीटर अगर जुराई हो जाती है तो उसके बाद हमारा घर sill level पे पहुंच जाता है। मतलब कि वहां से एक मीटर की दूरी की हाइट पे आपको जो है वो खिड़की छोड़वाने हैं एक मीटर। दोस्तों, इससे कम छोड़वाइएगा तो आपका जो प्राइवेसी होगा, और इससे अगर ऊपर छोड़वाते हैं तो आपको हवा खिड़की के द्वारा जो है वो नहीं लगेगा, बेड तक हवा नहीं पहुंचेगा, वो ऊपर ही ऊपर क्रॉस हो जाएगा। आप किसी ऐसे इंसान के घर में जाकर के देख सकते हैं जो एक मीटर से ज़्यादा ऊपर खिड़की लगवाया है, तो आपको ये बातें समझ में आएंगी। आप तो सोच रहे होंगे कि हवा है वो तो कहीं भी जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं है। इसका सही ऊंचाई एक मीटर ही रखा गया है। उसके बाद दूसरा एक मीटर हम लोग ऊपर चढ़ते हैं तो आपको एक ढलाई किया हुआ पार्ट दिख रहा होगा, इसको हम लोग lintel level बोलते हैं। दोस्तों, यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन रहते हैं, या तो पूरे घर में tie beam मरवा दीजिए। tie beam उसको बोलते हैं जहाँ पे एक कॉलम से दूसरे कॉलम तक ढलाई होती है और सिर्फ lintel अगर करवाते हैं तो उसी जगह में ढलाई होती है जहां पे खिड़की या दरवाजा होता है। दोस्तों उसके बाद लगभग लगभग दो फीट के बाद में आपको जो है वो छत ढलवाना रहता है और यही होता है घर का स्टैंडर्ड साइज। दोस्तों मुझे नहीं लगता है कि जितने भी स्टेप्स मैंने बताए हैं कहीं भी कोई कंफ्यूजन मैंने छोड़ा है। दोस्तों हर एक स्टेप का अपना एक महत्व होता है, हर एक स्टेप को सही तरीके से मिस्त्री या फिर ठेकेदार कर पाए इसके लिए आपको खुद से जिम्मेवारी लेनी होगी। और जब जब आपको पता चले कि आज lintel का ढलाई होने वाला है, आप साइट पे पहुंचिए, plinth level का ढलाई के दिन साइट पे पहुंचिए। वैसे मैंने शुरू में बोला था कि plinth level के नीचे आप ईंट रखवा भी सकते हैं या नहीं भी रखवा सकते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। दोस्तों ये हो गया हमारा घर पूरे छत लेवल तक तैयार। अब यहाँ पे जो है वो स्लैब बीम डाला जाएगा, floor beam डाला जाएगा और उसके बाद स्लैब की कास्टिंग हो जाएगी। दोस्तों स्लैब की कास्टिंग होगी, उससे पहले रेनफोर्समेंट वर्क होगा। बार बेंडिंग शेड्यूल क्या होता है, किस तरह से लगाया जाता है, उसका भी वीडियो आने वाला है चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको हर एक जानकारी मैं वादा करता हूं कि अपने इसी चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचा दूंगा। तो फिर मिलते हैं, आपका एक प्यारा लाइक का इंतजार रहेगा। धन्यवाद दोस्तों।